प्रधान मंत्री नरेन रिमोदी ने शुक्रवार को देश वास्यों को संबोधित करते हुए तीनों कृषी कानून वापस लेने का बड़ा ऐलान किया है गुरु पर्व के उसर के साथ ही किसानों की खुशी दुगनी हो गई है प्रधान मंत्री नरेन रिमोदी द्वारा बिल वापसी पर मुख्य मंत्री योगी आदितिनात ने कहा कि कृषी कानून चाहे जैसे भी रहे हो लेकिन अगर कहीं से भी आवाज निकली है तो लोकतंत्र में समवाद की अंसुनी नहीं कर सकते जब कहीं से आवाज उठी है तो उसकी भी सुनवाई होगी बाचीस से समवाद से हम इन समस्याओं का समाधान करेंगे उन्होंने कहा कि तीन कृषी कानूनों को प्रधान मंत्री जी द्वारा वापस लिये जाने का मैं उत्तरप्रदेश शासन की ओर से हिर्दय से स्वागत करता हूँ हम सब जानते हैं कृषी कानूनों को लेकर किसान संगचन आंदोलन कर रहे थे आज गुरू परवपर धान मंत्री ने लोकतंत्र में समवाद की भासा का इस्तिमाल करते हुए तीनों कृषी कानून को वापस लेकर एतिहासिक कारे किया है वो किमंट्रियोगी आदितिनात ने कहा कि मैं उसके लिए उनकी इस कदम का स्वागत और अभिनंदन करता हूँ उन्होंने कहा कि सुरू से ही संबंध में एक बड़ा समुधाय ऐसा था जो इस बात को मानता था कि किसानों की आमदनी को बढ़ाने के लिए इस तरह के कानून महतपूर्ण भूमी का तैग कर सकते हैं लेकिन उस सब के बावजूत कतिपै किसान संगचन इसके विरोध में आएं तो सरकार ने हर अस्तर पर समवाद बनाने का प्रयास किया उन्होंने कहा कि ये हो सकता है कि हम लोगों की तरफ से कोई कमी रह गई होगी हम उन लोगों को समझाने में कहीं ना कहीं विफल रहें जिसके बाद उन्हें आंदुलन के रास्ते आगे बढ़ना पड़ा था लेकिन लोकतंत्र के इस भाव का सम्मान करते हुए तीनों कृशी कानूनों को वापस लेने और MSP को भी लेकर एक समिती के गठन करने का हम प्रदेश शरकार की ओर से स्वागत करते हैं साथी गुरू पर्व की शुपकामनाय देते हैं इस संबंध में मुख्यमंट्रियोगी आदितिनाथ ने कहा साथियों हमारी सरकार किसानों के कल्याण के लिए खासकर छोटे किसानों के कल्याण के लिए देश के क्रशी जगत के हित में गाउं गरीब के उजवल भविश्य के लिए पूरी सत्य निष्ठा से किसानों के प्रती पूर्ण समर्प्रभाव से नेक नियत से ये कानून लेकर आई थी लेकिन इतनी पवित्र बात पूर्ण रुप्षे शुद्ध किसानों के हित की बात हम अपने प्रयासों के बावजूत कुछ किसानों को समझा नहीं पाए बले ही किसानों का एक वर्ग ही विरोत कर रहा था लेकिन फिर भी ये हमारे लिए महत्वपूर्ण था क्रिशी अर्थसास्त्रियों ने वैज्याकिनिकों ने प्रगतिशिल किसानों ने भी उन्हें क्रिशी कानूनों के महत्वपूर्ण को समझाने का भड़पूर प्रयास भी किया हम पूरी विनम्रता से खूले मन से उन्हें समझाते रहें अनेक माध्यमों से व्यक्तिगत और सामुहिक बात्चित भी लगातार होती रही है हमने किसानों की बातों का उनके तर्क को समझने में भी कोई कोड कसर बाकी नहीं छोड़ी कानून के जिन प्रावधानों पर उन्हें एतराज था सरकार उन्हें बदलने के लिए लिए भी तैयार हो गई दो साल तक हमने इन कानूनों को सस्पेंट करने का भी प्रस्ताव दिया इसी दोरान ये विशे माननी ये सर्वोचे नहायले के पास भी चला गया ये सारी बाते देश के सामने है इसलिए मैं इनके अधिक विस्तार में नहीं जाओंगा साथ क्यों मैं आज देश वास्यों से ख्षमा मागते हुए सच्चे मन से और पवित्र रदे से कहना चाहता हूँ कि शायद हमारी तपस्या में ही कोई कमी रही होगी जिसके कारण दिये के प्रकाश जैसा सत्या कुछ किसान भाईयों को हम समझा नहीं पाए आज गुरु नानक देवजी का पवित्र प्रकाश पर्व है ये समय किसी को भी दोस्त देने का नहीं है आज मैं आपको पुरे देश को ये बताने आया हूँ कि हमने तीन कुरुशी कानूनों को वापस लेने का रिपील करने का निर्णे लिया है इस महिने के अंत में शुरू होने जा रहे है समसत सत्र में इसी महिने में हम तीन कुरुशी कानूनों को रिपील करने की सम्विधानिक प्रक्रिया को पूरा कर देंगे साथियो मैं आज अपने सभी अंदोलन रत किसान साथियों से आगर कर रहा हूँ आज गुरु परब का पवित्र दीन है अब आप अपने अपने घर लोटे अपने खेत में लोटे अपने परिवार के बीच लोटे आईए एक नई शुरुवात करते हैं नए शिरे से आगे बढ़ते हैं मित्रों, तीन किर्शिक कानुनों को आधनी प्रधान मंत्री जी द्वारा वापस ले जाने का मैं उत्तर प्रदेश सासन की ओर से हिर्दे से स्वागत करता हूँ हम सब जानते हैं कि पीन किर्शिक कानुनों को लेकर कि कथिपए किसान संगठन आंदोलन कर रहे थे आज गुरु परोपर प्रधान मंत्री जी ने लोक तंत्र में संबाद की इस भासा का इस्तिमाल करते हुए तीनों किर्शिक कानुन को वापस लेकर के जो एथियासिक कार्य किया है मैं इसके लिए उनके इस कदम का हिर्दे से स्वागत और अविनंदन करता हूँ यद्यपी सुरू से ही इस समन्द में एक बड़ा समदा ऐसा था जो एक इस बात को मानता था कि किसानों की आमदनी को बढ़ाने के लिए इस प्रकार के कानुन महित्वपूर भूमिका का निर्वहन कर सकते हैं लेकिन उस सब के बाब जो थ जब कत्वय किसान संगठन इसके विरोध में आये थे सरकार ने हर स्थर पर संबाद बनाने का प्रियास किया यह हो सकता है कि हमारे स्थर पर कोई कमी रह गई हो कि हम लोगों ने अपनी बात को उन लोगों को समझाने में हम लोग कहीं न कहीं बिफल रहे जिसके कारण उन्हें आंदोलन के रास्ते पर आगे बढ़ना पड़ा था लेकिन लोगतंत्र किस भाव का सम्मान करते हुए तीनों किर्शी कानौन को वापस लेने और MSP को लेकर के भी एक समिति के गठन करने का हम प्रदेश सरकार की और से हिर्दे से स्वागत करते हैं कुरू पर्व की प्रदेश वाश्यों को हिर्दे से बधाई भी देते हैं मंगल में शुपकामना ही भी बेक्त करते हैं झाल झाल